जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं Kamika ekadashi paran का शुभ मुहूर्त, पूजन विधि एवं पारण में सबसे पहले क्या करें, क्या ना करें। हिंदू धर्म में एकादशी का विशेष महत्व होता है और साल में कुल 24 एकादशी के व्रत आते हैं। पंचांग के अनुसार सावन माह के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को Kamika ekadashi व्रत रखा जाता है। इस साल Kamika ekadashi व्रत आज यानी 24 जुलाई 2022 को रखा जा रहा है। सावन माह में पड़ने वाली इस एकादशी की कई विशेषताएं हैं। Kamika ekadashi में भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से श्री हरि विष्णु अपने भक्तों की सभी मनोकामना पूरी करते हैं। धार्मिक मान्यता के अनुसार Kamika ekadashi का व्रत रखने वाले जातक को अपने जीवन में किए गए सभी पापों कर्मों से मुक्ति मिलने के साथ उनका आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। Kamika ekadashi का व्रत श्री हरि विष्णु को समर्पित है। मान्यता है कि जो जातक विधि विधान के साथ यह व्रत करता है उसके जीवन में आने वाली सभी बाधाएं दूर होती हैं। Kamika ekadashi का पूजन करने से पितरों का भी आशीर्वाद मिलता है। एकादशी के दिन दान पुण्य करना भी लाभकारी होता है। जो जातक Kamika ekadashi का यह व्रत करते हैं उनके जीवन में आने वाले सभी कष्ट दूर होते हैं और उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। उदया तिथि के अनुसार Kamika ekadashi का व्रत 24 जुलाई को रखा गया है। इस व्रत का पारण 25 जुलाई को प्रातः पाँच बजकर अड़तीस मिनट से आठ बजकर बाईस मिनट के बीच होगा। मान्यता है कि एकादशी का पारण शुभ मुहूर्त के अंदर ही किया जाना चाहिए। एकादशी के व्रत पारण का मतलब होता है खोलना या व्रत खोलना। व्रत का पारण सदैव द्वादशी तिथि के समय किया जाता है।
और द्वादशी तिथि में सूर्योदय के बाद ही व्रत पारण किया जाता है। लेकिन एक बात का खास ख्याल रखें कि द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले ही व्रत का पारण कर लें। धार्मिक मान्यता है कि अगर व्रत का पारण द्वादशी तिथि समाप्त होने के बाद किया जाता है तो इससे व्रत का फल नहीं मिलता, बल्कि पाप लगता है। भगवान विष्णु को तुलसी बेहद प्रिय है और उनकी पूजा में यदि तुलसी न हो तो वह पूजा या भोग वह ग्रहण नहीं करते। इसलिए भगवान विष्णु के किसी भी व्रत में तुलसी का प्रयोग जरूर करें और एकादशी व्रत के पारण के लिए भी आप तुलसी पत्र को अपने मुख में डालकर पारण कर सकते हैं। आंवले के पेड़ पर भगवान विष्णु का वास होता है, इसलिए आंवला का भी विशेष महत्व होता है। एकादशी व्रत का पारण आंवला खाकर करने से अखंड सौभाग्य, आरोग्य और संतान सुख की प्राप्ति होती है। एकादशी व्रत के पारण पर चावल जरूर खाना चाहिए। एकादशी व्रत के दिन चावल खाना मना होता है, लेकिन द्वादशी के दिन चावल खाना उत्तम माना जाता है। मान्यता है कि इस दिन चावल खाने से प्राणी रेंगने वाले जीव की योनि में जन्म पाता है, लेकिन द्वादशी को चावल खाकर व्रत का पारण करने से इस योनि से मुक्ति भी मिल जाती है। सेम को कफ और पित्त नाशक माना गया है और व्रत पारण के लिहाज से भी यह उत्तम माना गया है। ऐसे में सेम धार्मिक और स्वास्थ्य के हिसाब से बेहतर पारण भोज्य माना गया है। व्रत पारण में जो भी भोजन पकाया जाता है उसमें घी का प्रयोग करना चाहिए। गाय के शुद्ध घी से ही व्रत के पारण का भोजन बनना चाहिए। घी को सबसे शुद्ध पदार्थ माना गया है और ये सेहत के लिए भी अच्छा होता है।
पारण करते समय कुछ चीज़ों का प्रयोग भोजन में भूल कर भी नहीं करना चाहिए। मूली, बैगन, साग, मसूर दाल, लहसुन, प्याज आदि का पारण में प्रयोग निषेध है। बैगन पित्त दोष को बढ़ाता है और उत्तेजना वर्धक होता है। वहीं मसूर की दाल को अशुद्ध माना गया है। मूली की तासीर ठंडी होती है, इसलिए यह व्रत के ठीक बाद सेहत के लिए सही नहीं होती। लहसुन प्याज तामसिक भोजन होता है, इसलिए इसका प्रयोग भी वर्जित है। माना जाता है कि इसे खाने से उत्तेजना, क्रोध, हिंसा और अशांति की भावना आती है।